Hello everyone. So last lecture में हमने थोड़ा सा हमारा जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन था थोड़ा सा कहीं बच गया था, उसका एप्लीकेशन मैं बता रहा था आप लोगों को, that is Miraj. ठीक है, तो एक बार क्विकली रिकैप कर लेते हैं। इसमें मैंने बताया था कि मिराज क्यों फॉर्म होता है, क्योंकि ड्यू टू टेम्परेचर ग्रेडियंट हवा जो होता है नीचे रेयरर हो जाता है और ऊपर डेंसर हो जाता है। ठीक है ना, जितना ही ज़्यादा हीट होगा तो सारे एयर क्या होंगे, ड्यू टू हीट ऊपर की तरफ चले जाएंगे, तो ऊपर डेंस हो जाएगा और नीचे रेयर हो जाएगा। तो जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाता है तो आपको पता है कि यहाँ पर एक टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जैसा सिचुएशन फॉर्म हो जाता है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे, टेक डिफरेंट कलर, या अगर लाइट रेयरर टू डेंसर में जाएगा ये हमेशा अपने नॉर्मल से चेंज होता जाएगा, चेंज होता जाएगा, चेंज होता जाएगा। एक ऐसा टाइम आएगा जब ये अपना एंगल ऐसे टर्न कर लेगा कि देखने वाले को स्ट्रेट विजन से दिखेगा कि ऊपर वाला ऑब्जेक्ट नीचे आ गया है। तो अगर एक खजूर का पेड़ आप ऊपर देख रहे हो, जनरली ये आ, रेगिस्तान वगैरह में होता है, इसलिए खजूर का पेड़ का एग्जाम्पल दिया जाता है। तो ऐसा दिखेगा कि ये खजूर का पेड़ ऊपर भी है और नीचे भी, जैसे पानी में हमें इमेज दिखता है एग्जैक्टली वैसा इमेज दिखेगा। तो हमें ऐसा फील होगा कि यहाँ पर पानी है, लेकिन यहाँ पानी नहीं होगा। इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, मिराज फॉर्मेशन कहा जाता है। ओके, लेकिन नॉर्मल एयर में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि नॉर्मल एयर में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं होता है। ओके, इसका और एक एप्लीकेशन होता है 90 degree, then your 180 degree and 0 degree reflecting prisms. ठीक है, इस प्रिज्म में आप देख रहे हो इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल के बीच का एंगल जो है वो 90 डिग्री का है। यहाँ आप देख रहे हो इंसिडेंट एंगल इधर जा रहा है, रिफ्लेक्टेड एंगल ऑपोजिट में जा रहा है, तो यहाँ इन्वर्शन का एंगल है 180 डिग्री। और यहाँ पर कोई एंगल डिफरेंस तो नहीं है, पर फिर भी इस प्रिज्म को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, इस तरह के डिफरेंट डिफरेंट एंगल वाले प्रिज्म हम लोग बना सकते हैं by using total internal reflection. Okay, इसका जो सबसे सबसे फेमस एप्लीकेशन है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का, वो है optical fibres. Okay, optical fibres, optical fibres are why so important. Okay, बहुत सारे बुक में ऑप्टिकल ऐसे भी लिखते हैं और ऑप्टिकल ऐसे भी लिखते हैं। ओके।
ऑप्टिकल फाइबर एक ऐसा डिवाइस बनाया गया है जिसमें अभी भी कंट्रोवर्सी है कि किसने बनाया, लेकिन इसमें हमारे एक इंडियन साइंटिस्ट का नाम आता है। इन्होंने फर्स्ट ऑब्जर्व किया कि हम लाइट को बेंड कर सकते हैं, जो मैं पहले भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। लाइट को हम कैसे बेंड कर सकते हैं? अगर हम लाइट को एक डेंसर मीडियम यहाँ ले लें और इसके ऊपर एक लाइटर ले लें, जैसे यहाँ एन वन इसका है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और ऊपर जो है इसका एन टू हम ले लेते हैं और हमें पता है N one is greater than N two होना चाहिए। इसे कोर कहा जाता है, कोर ऑफ द मटेरियल, और ये जो ऊपर वाला एक लेयर होता है इसे क्लैडिंग कहा जाता है। तो इस तरह का मटेरियल चूज़ किया जाए और अगर इसमें एक पर्टिकुलर वेवलेंथ वाले लाइट को भेजा जाए तो ये लाइट अंदर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करते करते with the speed of light travel करेगा। और आपको पता है speed of light is the maximum possible light that we have. तो इसी स्पीड के साथ कम्युनिकेशन करने के लिए हम लोग इसको ऑप्टिकल फाइबर्स को कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं। अगर आप यहाँ से दिल्ली बात करते हो फ़ोन पे, अचानक एकदम कुछ सेकंड में फ़ोन लग जाता है, बातें हो जाती हैं without any delay real time में, just because of this optical fibre. अगर ऑप्टिकल फाइबर नहीं होता तो सोचो, ऐसा आपको लगता होगा कि टावर्स के टावर के थ्रू बात होता है, पर ऐसा नहीं है। टावर जो है वो आपके मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है। ओके, बस एक नॉलेज के लिए जान लो, टावर आपके मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट हो जाता है। मान लो आप कोलकाता में हो और आपका फ्रेंड जो है वो दिल्ली में बैठा हुआ है, और सपोज़ आपका फ्रेंड जो है, हम लोग उतना दूर लेंगे तो फिर एमएससी बीएससी का प्रॉब्लम आपको आ जाएगा। सपोज़ आप कोलकाता में हो और आपका फ्रेंड जो है वो नियर बाई कोई लोकेशन में है जहाँ पे मुझे बीएससी चेंज ना करना पड़े। ये एक कम्युनिकेशन का इशू है, यहाँ नहीं पढ़ाऊँगा मैं, कम्युनिकेशन चैप्टर में पढ़ाऊँगा। सो सपोज़ वो है आपका नदिया में, ओके, बहुत दूर है, अराउंड 80 किलोमीटर का रास्ता। तो ऐसा नहीं है कि जब आप अपने फ्रेंड से बात करते हो तो कम्युनिकेशन बाय एयर होता है, बिल्कुल नहीं। आपका फो आपका फ्रेंड ने जो बात कहा वो इस टावर के पास आता है। इस टावर के नीचे एक मशीन लगा रहता है जिस मशीन में ऑप्टिकल फाइबर्स लगे रहते हैं।
शॉर्ट में ओ एफ सी कहा जाता है, okay, optical fibre cables. Okay, ये ऑप्टिकल फाइबर केबल्स रन करते हैं थ्रू दिस 80 किलोमीटर्स और इस टावर के नीचे लगे हुए मशीन में आते हैं, फिर यहाँ से ये थ्रू एयर आपके फ्रेंड के फ़ोन तक पहुँचता है। ये 80 किलोमीटर का जो लॉन्ग जर्नी है ये ट्रैवल किया जाता है थ्रू दिस ऑप्टिकल फाइबर, या ऐसे हजारों किलोमीटर्स फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, इन सब के जो सर्वर्स हैं वो दूसरे दूसरे कंट्रीज़ में, वहाँ से एक कंट्री से दूसरे कंट्री में कम्युनिकेशन पॉसिबल है रियल टाइम में, just because of this optical fibre. Okay, तो याद रखना इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा spherical reflecting surfaces and origin of your lenses. Lens कैसे बनता है यहीं से स्टार्ट होता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या होगा, अगर अब हमारा जो रिफ्लेक्शन हो रहा है, इससे पहले ध्यान से देखो आप, जितना भी रिफ्लेक्शन हुआ है वो प्लेन सरफेस से होता था। जैसे कि हम लोग इस तरीके से स्लैब बनाते थे, अगर हमारा यहाँ पर ओरिजिन हो रहा है लाइट, तो ये जो सरफेस इंटरफेस होता था ये प्लेन होता था, है ना, ये इंसिडेंट एंगल, ये रिफ्लेक्टेड एंगल, तो प्लेन सरफेस होता था, कभी भी हमारा स्फेरिकल सरफेस नहीं आता था। अब हम लोग जो स्टडी करेंगे वो होगा स्फेरिकल सरफेस के। तो spherical reflecting surface is a part of sphere of reflecting material. एक स्फेयर का एक छोटा सा पार्ट हम लोग पकड़ते हैं जो कि रिफ्लेक्टिंग मटेरियल का बना होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। The reflecting surface which is convex, convex का मतलब आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो क्लास 11 में, जो बाहर की तरफ निकला हो, और कॉन्वेक्स का मतलब, कॉन्केव का मतलब आपको पता होना चाहिए जो अंदर की तरफ इनवर्ड हो, ठीक है। तो कॉन्वेक्स को हम लोग, अ, साइंस के टर्म में कैसे कहेंगे, reflecting surface which is convex towards the rarer medium, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। रेयरर मीडियम के तरफ अगर बाहर की तरफ निकला है, कॉन्वेक्स मतलब बाहर की तरफ निकला है, is called convex reflecting surfaces. एक एग्जांपल देख लो, ये रहा, ये देखो, ये मेरा रेयरर मीडियम है, डेंसर मीडियम है, तो रेयरर मीडियम के तरफ ये कॉन्वेक्स है, बाहर की तरफ निकला है, सो ये मेरा क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स रिफ्लेक्टिंग सरफेस। और इसका उल्टा, अगर डेंसर मीडियम की तरफ कॉन्वेक्स है तो इसको हम लोग कहेंगे concave, okay, concave reflecting surface.
I hope ये समझ में आया होगा कॉन्वेक्स क्या है और कॉनकेव क्या है। अब इसमें ना कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको नोट कर लेनी चाहिए। ऑलरेडी हमने क्लास 11 में ऑप्टिक्स अगर पढ़ा है तो ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या-क्या लाइन है, ये जो आप एक लाइन देख रहे हो स्ट्रेट येलो कलर का, इसे हम लोग कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। इस लाइन को क्या कहते हैं हम? इस लाइन को कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, जो कि इसके किस पॉइंट से होके पास करता है, जो कि इसके पोल से होके पास करता है। ये रहा pole, P stand for pole और C stand for centre of curvature, centre of curvature. Centre of curvature वो पॉइंट है जहां हम एज्यूम कर लेते हैं कि ये जो एक स्फीयर है ना, देखो ध्यान से, इस तरह का एक स्फीयर का हम एक छोटा सा पोर्शन ले रहे हैं, तो इसका जो सेंटर होगा जहां से पूरा स्फीयर मैंने बनाया है, इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं और इस पॉइंट को पोल कहते हैं। बस ये एकदम क्लियर होना चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है, पोल क्या है, किसे कहते हैं, कहाँ लोकेटेड होता है, ये बातों में कोई भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। ओके, चलो नेक्स्ट कुछ एजम्पशन है और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, ऑब्जेक्ट को हम लोग मान लेते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है हमारा वो एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है। Object is point object, remember object is always taken as point object. और ये कहाँ पर लेइंग होता है? प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रहेगा कहीं ना कहीं, प्रिंसिपल एक्सिस के दूसरे जगह पे हम नहीं बनाते हैं। ये पहले इमेज बनाने का सबसे आसान तरीका। ऑब्जेक्ट को क्या पकड़ना है? पॉइंट ऑब्जेक्ट, और हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस पे रखेंगे। दूसरा, incident and refracted ray make small angles with the principal axis. Principal axis के साथ जो एंगल बनाएगा इंसिडेंट रे या फिर रिफ्रैक्टेड रे, वो सारे ही काफ़ी स्मॉल एंगल्स होते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज़ नोट डाउन। ये रीज़न इसका क्या है स्मॉल एंगल का, आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। अगर मान लो साइन थीटा मैं लिख रहा हूँ and if theta is very small, तो मैं साइन थीटा को अप्रॉक्सीमेटली थीटा लिख सकता हूँ। यही कॉन्सेप्ट हम बार-बार यूज़ करेंगे यहाँ पर, या टेन थीटा को सिर्फ थीटा लिख सकता हूँ। इसीलिए हम यहाँ पर स्मॉल एंगल्स का कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। क्या मेरी बात समझ में आई? ओके, नेक्स्ट, uh, जो पॉइंट है वो है the aperture. Aperture मतलब जो डायमीटर है हमारा कॉन्वेक्स या कॉन्केव सरफेस का, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एपर्चर कहते हैं। एपर्चर जो है वो उसको कंसीडर करते हैं हम लोग काफ़ी छोटा होगा। अभी मैंने आप लोग को एक स्फेयर बना के दिखाया जिसका एक छोटा सा पोर्शन हमारा लेंस बनता है। उस स्फेयर का एपर्चर डायमीटर जो है, curve diameter of the curve surface, वो काफ़ी स्मॉल होना चाहिए। And the most most important is sign convention. Sign convention बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एग्जैक्टली, एग्जैक्टली रिफ्लेक्शन जब हम लोग पढ़े थे क्लास 11 में वैसा ही है, सेम है। तो इंसिडेंट रे को हम लोग हमेशा लेफ्ट से राइट की तरफ बनाएंगे, ऐसा आप मत करना कि राइट से लेफ्ट बनाओ। लाइट हमेशा कहाँ से कहाँ आएगा, लेफ्ट साइड से राइट हैंड साइड की तरफ लाइट आएगा, ठीक है। और सारे डिस्टेंस जो हम लोग मापेंगे, सारे डिस्टेंस को हम लोग कहाँ से मापेंगे, फ्रॉम the pole. पोल से सारा डिस्टेंस आप मापोगे। पोल से इमेज का डिस्टेंस भी आप पोल से मापोगे, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस भी आप पोल से मापोगे। जो भी ऑब्जेक्ट बैठेगा वो पोल से कितने दूरी पर है, ये हमारा कंसर्न होना चाहिए। एंड पॉजिटिव नेगेटिव साइन किस पर डिपेंड करता है, तो जिस डायरेक्शन से रे आ रहा है, ठीक है, रे जिस डायरेक्शन में जा रहा है उस डायरेक्शन में अगर आप लेंथ माप रहे हो तो वो पॉजिटिव होगा, और अगर उसके ऑपोजिट में माप रहे हो आप तो वो नेगेटिव होगा। अभी मैं इसको एक एग्जांपल से एक्सप्लेन करूंगा। और प्रिंसिपल एक्सिस के अपवर्ड डायरेक्शन में जब आप जा रहे हो, ऊपर की तरफ लेंथ माप रहे हो तो वो पॉजिटिव होगा, और अगर आप नीचे की तरफ लेंथ माप रहे हो तो वो नेगेटिव होगा। चलो मैं इसको आपको समझाता हूँ। अब ये जो साइन कन्वेंशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Let me show you. Suppose हम लोग एक कॉन्वेक्स सरफेस ले लेते हैं। Suppose this is my convex surface. Just a minute. Yeah. So as you know, this is my point P, pole, and this is center of curvature. मैंने क्या कहा, क्या क्या एजम्पशन लिया, हमेशा हम जो भी ऑब्जेक्ट है उसको हम लोग एक पॉइंट ऑब्जेक्ट सपोज करके हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बिठाएंगे, और रे को हमेशा हम लोग ट्रेस करेंगे कुछ इस तरीके से जो लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की तरफ ट्रेवल करेगा, और जो भी डिस्टेंस हम मापेंगे वो होगा पॉजिटिव या नेगेटिव किस बेसिस पे। जैसे ये मेरा, मेरा ऑब्जेक्ट है, यहाँ मैंने, मैंने क्या बिठाया है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बिठाया है। तो इस ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस होगा वो मैं हमेशा पोल से मापूँगा, यही मैंने कहा, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गया। The distance is measured from the pole of the refracting surface, यहाँ से मापेंगे। और देखो रे जा रहा है लेफ्ट टू राइट, लेकिन मैं डिस्टेंस मापने के लिए किधर जा रहा हूँ, रे का ऑपोजिट डायरेक्शन में। रे जा रहा है लेफ्ट से राइट और मैं डिस्टेंस मापने जा रहा हूँ पोल से इधर लेफ्ट के तरफ, तो ये डिस्टेंस नेगेटिव डिस्टेंस होगा। सपोज ये एक्स मीटर है तो हम इसको नेगेटिव एक्स बोलेंगे, नेगेटिव एक्स सेंटीमीटर। और इसका इमेज सपोज, इसका सपोज कर लो, इसका जो इमेज बनेगा अभी हम लोग देखेंगे कैसे बनता है, वो मान लो इधर बना है, तो ये डिस्टेंस वाई जो है ये हमारा पॉजिटिव वाई हो जाएगा because रे के डायरेक्शन में हम इसे माप रहे हैं। तो यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस नेगेटिव हो गया जबकि इमेज का डिस्टेंस पॉजिटिव हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि साइन कन्वेंशन मेरा ये कह रहा है कि अगर रे लेफ्ट से राइट आ रहा है तो सारा डिस्टेंस लेफ्ट से राइट की तरफ पॉजिटिव होगा, जैसे ही आप राइट से लेफ्ट ट्रेवल करोगे तो वो नेगेटिव हो जाएगा। उसी तरह अगर मेरा हाइट मापना हो तो प्रिंसिपल एक्सिस ये रहा मेरा, इससे ऊपर का जो हाइट मापोगे ये पॉजिटिव होगा और इससे नीचे का जो हाइट मापोगे वो नेगेटिव होगा। तो साइन कन्वेंशन एकदम क्लियर होना चाहिए। I hope clear हो गया हो। चलो एक हम लोग पढ़ते हैं रिफ्रैक्शन एट कॉन्वेक्स सरफेस। हम लोग पढ़ते हैं कॉन्वेक्स सरफेस के लिए कैसे रिफ्रैक्शन होता है। सबसे पहला हम लोग मान लेते हैं from rarer medium to denser medium. Rarer medium से डेंसर मीडियम के, के तरफ हम बनाएँगे और ये चीज़ याद रखना, ऐसे कंडीशन में हमारा इमेज जो बनता है वो रियल इमेज बनता है। तो रेयरर डेंसर मीडियम, मान लो रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, एनसीईआरटी में लिखता है एन वन और म्यू टू को लिखता है एन टू। तो आप एन ले रहे हो या म्यू ले रहे हो, टेक एज you wish, लेकिन बस लास्ट में लिख देना that refractive index is represented by mu और refractive index is represented by n. So you have to write it down. Next, uh, जो जो पॉइंट्स हमने सीखे थे वो सारे बना दिए। प्रिंसिपल एक्सिस बन गया, पोल बन गया एंड हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर बन गया। अब सपोज करो यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट को बिठाया है और हम लोग हमेशा ऑब्जेक्ट को पॉइंट ऑब्जेक्ट पकड़ते हैं, इसीलिए लिखा है O is the place for object. यहाँ से सपोज करो एक लाइट को हम हमेशा लेते हैं और इसको फेंक देते हैं यहाँ पर, आपको पता है कि ये रेयरर से डेंसर में जा रहा है, तो इसका नॉर्मल क्या होगा, सरफेस का नॉर्मल बनाओ, इसका नॉर्मल कुछ ऐसा होगा, तो ये अपने डायरेक्शन से नॉर्मल के तरफ क्या होगा, मूव कर जाएगा। तो ये हमारा इमेज बनना चाहिए। तो इसका incident angle and reflected angle हमें पता है। इसका ओरिजिनल पाथ ये था जो डॉटेड लाइन दिखाया जा रहा है, लेकिन ये बेंड हो गया ड्यू टू रिफ्रैक्शन। तो यहाँ पर इंसिडेंट एंगल हमने पकड़ लिया आई और इसका रिफ्रैक्टेड एंगल हमारा हो जाएगा R, as shown in the figure. देखो ये फिगर पहले क्लियर हुआ कि नहीं, एक एक स्टेप करके चलते हैं वरना कंफ्यूज हो जाओगे, मैं बता दे रहा हूँ। ये क्लियर होना चाहिए एकदम, ठीक है। क्लियर, इंसिडेंट एंगल बना, रिफ्लेक्टेड एंगल छोटा क्योंकि डेंसर मीडियम में जा रहा है रेयरर मीडियम से, ये तो होना ही था, क्लियर। अब देखो ये रे एक इधर से गया, दूसरा रे कहाँ से हमने पकड़ लिया, ये रहा दूसरा रे। ये प्रिंसिपल एक्सिस के थ्रू लेके जाना, कोई भी रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के थ्रू जा रहा है और पोल से होते हुए जा रहा है तो वो अनडिफ्लेक्टेड होता है। नॉर्मली कोई चीज़ अगर पड़े, जैसे हमने पहले भी देखा था कि अगर मैं रे को नॉर्मली डालता था तो ये नॉर्मली बाहर निकल जाता था, वही केस यहाँ भी हो रहा है। प्रिंसिपल एक्सिस और पोल से जो रे जाएगा वो स्ट्रेट अनडिफ्लेक्टेड जाता है, रिमेंबर। अगर नहीं समझ में आया तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, रे फ्रॉम और ray along principal axis passing through pole is undeflected, कभी भी डिफ्लेक्ट नहीं होगा। तो ये दोनों रे, एक जो ऊपर गया और एक स्ट्रेट गया, ये जहां पर मिलेगा वहां इमेज फॉर्म होगा। तो I stand for image and O stand for object. तो मेरा ऑब्जेक्ट इधर बना और इमेज उधर बना। डिस्टेंस आपको पहले ही पता है कैलकुलेट कैसे किया जाता है। इससे पहले ये मान लेते हैं यहाँ प्रिंसिपल एक्सिस के साथ ये एंगल अल्फा है और इमेज जो बना रहा है एंगल वो है बीटा, और नॉर्मल जो है, नॉर्मल एन जो हम लोग अगर खींचते, ये जो एंगल बना रहा है गामा, ठीक है। आर क्या है हमारा, R is the centre of, uh, centre of curvature है, इसको आर को हम लोग कहते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। कर्वेचर का डिस्टेंस पोल से पीसी जो हमारा है इसे हम लोग कहते हैं आर, रेडियस ऑफ कर्वेचर।
R is called radius of curvature, ठीक है। ये हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से डिनोट करते हैं और इमेज डिस्टेंस को वी से डिनोट करते हैं। तो आपको दिख रहा है और क्लियरली अब तुम लोग बोल सकते हो कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमारा क्या होगा, नेगेटिव होगा, और इमेज डिस्टेंस हमारा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। यहाँ देखो साइन नहीं दिया हुआ है तो साइन का जरूरत नहीं है। आप जब बैठाओगे तो नेगेटिव यू बैठाना और वी बैठाओगे तो पॉजिटिव we बैठाना, ठीक है। अच्छा, यहाँ क्या क्लियरली हम कह सकते हैं that I is equal to alpha plus gamma. कैसे होगा जरा बताओ मुझे। ये आई बराबर होगा अल्फा प्लस गामा कह सकते हैं। ये यहाँ पर देखो प्योर ट्रिगोनोमेट्री यूज हो रहा है, ट्रिगोनोमेट्री यूज होगा और हमारा सिंपल कॉन्सेप्ट्स यूज होगा। जैसे यहाँ पर देखो, मैं ध्यान से इस फिगर को बना दे रहा हूँ, मैं बार बार नहीं बताऊंगा, बाकी सब तुम लोग खुद करोगे। यहाँ पर ये एंगल है अल्फा, ध्यान से देखो, ये एंगल है गामा और इसको मैंने इधर ले गया तो ये एंगल मेरा बनता है आई। अब तुम लोग मुझे बताओ कि क्या मैं कह सकता हूँ अगर ये आई है और टोटल 180 है तो ये एंगल मैं 180 माइनस आई लिख सकता हूँ, क्या कोई प्रॉब्लम? और तीनों ट्रायंगल के एंगल को अगर सम कर दिया जाए तो alpha plus gamma plus 180 minus I बराबर कितना होता है, तीनों एंगल को सम करके 180 होता है, 180। तो यहाँ से आई बराबर कितना निकल गया, अल्फा प्लस गामा निकल गया। जैसे मैंने एक किया, बाकी सब आप खुद करोगे, ठीक है। तो आई हो गया। उसी तरह गामा को आप निकाल कर देख लेना, gamma is equal to R plus beta हो रहा है या नहीं हो रहा है। This is your task, बहुत सिंपल है, ठीक है। मैं हिंट्स दे देता हूँ, ये एंगल 90 डिग्री है तो आप ये निकाल लेना और बड़े वाले ट्राइंगल के लिए फिर सम करके निकाल लेना। सेम आपका आ जाएगा I is equal to alpha plus gamma and gamma is equal to R plus beta. ये एकदम क्लियर याद होना चाहिए फिगर देख, ठीक है। या फिर आर को हम लोग लिख सकते हैं गामा माइनस बीटा ऑब्वियसली। और हम लोग ट्रायंगल में एक एक ट्रायंगल, अल्फा ट्रायंगल, मतलब हम कौन से ट्रायंगल में आ रहे हैं, हम इस वक्त बात कर रहे हैं ट्रायंगल ओ ए एम के बारे में या फिर एम ओ ए के बारे में, not like this. हम लोग यहाँ ट्रायंगल एम ओ ए में अगर बनाएं तो मैं tan alpha is equal to perpendicular by base M A by M O बोल सकता हूँ, M A divided by M O.
ठीक है, और अभी अभी मैंने यहाँ से यहाँ कैसे लिख दिया, कौन बताएगा मुझे? टेन कहाँ गायब हो गया? ऐसा हम इसलिए लिख सकते हैं, देखो ये नोट्स है तो मैंने बहुत समराइज किया हुआ है, यहाँ पे आप एक स्टेटमेंट लिख लेना कि as alpha is very small. ये पहले ही सारे एजम्पशन में मैंने बता दिया कि हम एंगल जो भी होगा प्रिंसिपल एक्सिस के उसको स्मॉल पकड़ेंगे। तो जब टेन अल्फा बहुत छोटा होता है तो उसको अल्फा से रिप्लेस कर सकते हैं, साइन अल्फा बहुत छोटा होगा तो उसको सिर्फ अल्फा से रिप्लेस कर सकते हैं। सिमिलरली टेन बीटा निकालो, tan beta in triangle M I A, so M A by M I और beta is equal to M A by M I. Similarly tan gamma निकालो in triangle M C A, this is M A by M C और gamma is equal to M A by M C. ये बच्चों वाला टास्क है, बस तीन ट्रायंगल किस किस ट्रायंगल में आप कर रहे हो आप याद रखना। ये हमने किया एम आई ए में और ये ट्रायंगल था एम सी ए में, जिस जिस ट्रायंगल में किया। और यहाँ से यहाँ ये चीज़ इसलिए है कि as alpha beta and gamma are very small. तो स्नेल्स लॉ क्या कहता है हमें? स्नेल्स लॉ कहता है sine I by sine R is equal to mu two by mu one. इसी सेम प्रिंसिपल को हम अगर यहाँ लगाए, फिर से आपको पता है कि आई और आर छोटा है तो साइन कन्वर्ट हो जाएगा सिंपली I और आर से। तो हमें यहाँ इनफ रिलेशंस मिल चुके हैं। Using this relation, shall we write it down like this, and we know the relation between I and R. Substituting this all equations, shall we get rearranging? This is your homework. ये रीअरेंजमेंट करना आना चाहिए, ठीक है। फिजिक्स में अगर स्ट्रांग बनना है तो मैं बार-बार कहता हूँ कॉपी पेन लेके बैठो, घसो, लिखो, दो बार तीन बार डेराइवेशन खुद से करो, देखो तुमको मजा आने लगेगा इस चीज में। ये सारे इक्वेशंस मैंने बता दिए, I is equal to alpha, alpha का वैल्यू क्या है आपको पता है, बीटा का वैल्यू क्या है, इसको सब्सटीट्यूट करो यहाँ पर और मुझे निकाल कर बता के दिखाओ कि mu one by P O plus mu two by P I is equal to mu one minus mu two by P C. And you know what is P O? P O देखो सिंबल में क्या है, P O is nothing but your object distance. What is P I? P I is nothing but your image distance. And what is P C? P C is nothing but the radius of curvature. So everything is known here. PI is taken as positive, ठीक है, and PC is taken as positive, but U is taken as negative because it is in opposite direction. तो यहाँ पर हम U के जगह negative U बिठाएंगे, opposite direction according to sign convention, object distance, image distance. This is very very important.
Expression which will be use for making lens formula. Lens इसी फॉर्मूला से बनाया जाता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फॉर्म है, ठीक है। तो ये जैसे मैंने किया कॉन्वेक्स सरफेस के लिए, अगर, अ, वर्चुअल इमेज कब बनता है, जब rarer medium to denser medium में जाए, ये आप खुद से कर लोगे, ठीक है। सेम इसका होना चाहिए फॉर्मेशन, आप यहाँ पर देख सकते हो। जब ऑब्जेक्ट को हम कहाँ बिठा रहे हैं, ऑब्जेक्ट को प्रिंसिपल एक्सिस के बहुत पास बिठा देंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि ये पीछे जाके मेरा इमेज कहीं बन रहा है। So this is a virtual image, ठीक है। एंड इसके लिए भी सेम फॉर्मूला हमारा यूज होता है। Rarer to denser concave mirror के लिए सेम फॉर्मूला यूज होगा। देखो फॉर्मूला नहीं चेंज होगा, तुम लोग सोच रहे हो कि फॉर्मूला बदल जाएगा, फॉर्मूला नहीं बदलेगा कभी भी। बस आपको कंडीशन क्या याद रखना है कि कौन से मीडियम में ऑब्जेक्ट को कहाँ बिठाते हैं तो मेरा रियल इमेज फॉर्म होता है, और ऑब्जेक्ट को कहाँ बिठाते हैं तो मेरा वर्चुअल इमेज फॉर्म होता है। तो नोट कर लेना, position of object for real and virtual images. Okay, so go ahead. ये बाकी सारी चीज़ें जो हैं ये आपका होमवर्क है, इसको मैं बार-बार रिपीट नहीं करूँगा, आप ये देख सकते हो। जो भी अभी हमने पढ़ा वो सारी चीज़ें यहाँ पे समराइज की गई हैं। Expression for object in rarer medium is same और वेदर it is real और वर्चुअल इमेज फॉर और कॉन्वेक्स और कॉन्केव इमेज, जो मैं बार-बार कह रहा था कि हमारा फॉर्मूला चेंज कभी नहीं होता है, जो फॉर्मूला हमेशा फिक्स्ड होता है, which is this one. Expression for object in denser medium is same, whatever is real or virtual, same thing as you know, just mu one mu two change हो जाएगा जब हम denser medium to rarer medium जाएंगे। देखो position of mu one and mu two just alternated, nothing else. And sign convention, you should be very much very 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 clear about sign convention. Sign convention में एग्जाम में ऐसा मत करना कि यू के जगह आप नेगेटिव मान लो पाँच सेंटीमीटर दिया है तो आप यहाँ पर माइनस पाँच सेंटीमीटर बिठाओगे, नहीं। अगर यू का वैल्यू पाँच सेंटीमीटर है तो आप यू के जगह पाँच सेंटीमीटर ही बिठाओगे, माइनस तो ऑलरेडी बाहर है। बच्चे क्या कंफ्यूज करते हैं, बोलते हैं यू पाँच सेंटीमीटर है और ये तो नेगेटिव होना चाहिए, तो यहाँ पर वो क्या करते हैं म्यू टू और यहाँ फिर माइनस पाँच सेंटीमीटर अंदर बिठा देते हैं, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाता है। ऐसा नहीं करना है, जो यू का वैल्यू दिया है उसको आप यहाँ बिठाओगे अपने आप नेगेटिव हो जाएगा, जो वी का वैल्यू दिया है वो अपने आप पॉजिटिव हो जाएगा और अपने आप। तो यहाँ पर साइन बिठाना मत, यही चीज़ यहाँ लिखा गया है। ओके, And obviously refracting surface mu one mu two interchangeable. So इन सबसे जो मेरा फॉर्म होता है वो होता है लेंस मेकर फॉर्मूला, और ये मैं आपके लिए एक होमवर्क के तौर पे छोड़ के जा रहा हूँ। मैं इसको सिंपली आपको बता देता हूँ कैसे फॉर्म होता है। यहाँ पर हमारा एक लेंस बन गया और आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि ये लेंस कैसे बना है। अगर मैं यहाँ पर एक, अ, लाइन ड्रॉ करूँ, अगर मैं यहाँ ड्रॉ कर दूँ, अंदर वाले लाइन को मत देखो अभी, जो मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ उसको देखो, तो आपको ये क्या दिखेगा, आपको ये क्या दिख रहा है, इसको दिख रहा है आपको ये एक कॉन्वेक्स रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, दिखा ग्रीन कलर से जो मैंने बनाया। और अब जो मैं बना रहा हूँ यूजिंग अ रेड कलर, इसको ध्यान से देखो, here here here, तो रेड कलर से जो मैंने बनाया वो क्या दिख रहा है आपको, कॉन्केव रिफ्रैक्टिंग सरफेस। तो कॉन्वेक्स सरफेस और कॉन्केव सरफेस दोनों को मिक्स कर देने से जो मेरा सरफेस बनता है वो मेरा एक लेंस बन जाता है, और इस लेंस को हम लोग कहते हैं biconvex lens. What this is called? This is called biconvex lens. Biconvex as of because दोनों तरफ से बाहर निकला हुआ है, है ना। जो डेंसर मीडियम है वो रेयरर मीडियम की तरफ दोनों तरफ से कॉन्वेक्स है, इसीलिए इसको बाई कॉन्वेक्स कहा जाता है। This is called biconvex lens. देखो ये रेयरर मीडियम है मेरा, ठीक है, और ये भी रेयरर मीडियम है, बीच में डेंसर मीडियम है। तो रेयरर से डेंसर मैंने क्या कहा, कॉन्वेक्स सरफेस होगा तो कॉन्वेक्स होगा, दोनों तरफ से कॉन्वेक्स है। अब यहाँ पर जैसे हम लोग करते थे, ऑब्जेक्ट को यहाँ बिठा दिया, ये रे मेरा गया, और ऑब्वियसली पता है आपको कि यहाँ पर नॉर्मल होगा, इस नॉर्मल से ये डाइवर्ट हो गया, यहाँ तक याद रखो, ये हमें पता है। फिर हमें क्या दिख रहा है कि ये ऐसे पास तो हो जाना चाहिए था, लेकिन आपको फिर से पता है कि ये डेंसर यहाँ पे, ये फिर डेंसर से रेयरर में जा रहा है, तो फिर ये अपना पोजीशन चेंज कर लेगा। फॉर the time being हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि ठीक है चलो ये पास होके चला गया, यहाँ इमेज मेरा बनना चाहिए था, और इन दोनों सरफेस पे मैंने नॉर्मल को ड्रॉ कर लिया। लेकिन एक्चुअली में क्या ऐसा होगा? Let me erase for a while. ठीक है। सो सिमिलरली, uh, इसको जब मैंने यहाँ किया तो ये मेरा यहाँ कट कर रहा है, this is centre of curvature 1 from this side, और ये centre of curvature 2 from this side. Okay.
तो for refraction at L P one N, ध्यान से देखो कहाँ बोला जा रहा है, एल पी वन एन मतलब इस सरफेस के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। एल से ये मैं गया पी वन तक और पी वन से एन तक, इस सरफेस के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, that image is formed in the denser medium वाला फॉर्मूला, रेयरर टू डेंसर वाला फॉर्मूला जा रहा था, भूल गए, फिर से जाऊं यहाँ, ये वाला रेयरर से डेंसर में इमेज बनने वाला, पहला वाला जो डिटेल में बताया मैंने, ये रहा रेयरर से डेंसर में जा रहा है, तो जैसे इमेज बन रहा था सेम फॉर्मूला इतना मेहनत करके जो हमने डिराइव किया है यहाँ नीचे, इस फॉर्मूला को वहाँ बिठा दो। देखो क्लियर हुआ जो मैंने बात कही कि हम एक वक्त पर एक सरफेस को लेके काम में करेंगे, कंफ्यूज मत होना, हम एक वक्त पर एक ही सरफेस को लेके सॉल्व करेंगे। तो अभी मैं किस सरफेस के बारे में बात कर रहा हूँ, L P one N, left hand side वाला सरफेस। तो इसके लिए मेरा ये फॉर्मूला बनेगा। और सिमिलरली अगर मैं इसको पूरा इमेज बना दूं कि ये एक्चुअली यहाँ से बेंड होके इधर ही गिर जाएगा और ये प्रिंसिपल एक्सिस से पास किया तो एक्चुअली में इमेज यहाँ फॉर्म होगा। तो इसके लिए मैं कौन सा सरफेस यूज करूंगा, L P two N. So denser से रेयरर में जा रहा है, लेकिन ये सरफेस डेंसर है कॉन्केव, रेयरर में जा रहा है कॉन्वेक्स, तो ये कॉन्केव मिरर वाला फॉर्मूला बैठेगा। तो एल पी टू एन के लिए जो फॉर्मूला होगा हमारा कॉन्केव मिरर का फॉर्मूला होगा, आपको पता है ऑलरेडी, यहाँ पर सिर्फ साइन चेंज होता है। तो यूजिंग this to formula अगर इनको आपस में आप कॉम्बाइन करो, ये भी आपका होमवर्क एक रह गया, मैथमेटिक्स है, प्योर मैथमेटिक्स है और बहुत खूबसूरत मैथमेटिक्स, दोनों को कॉम्बाइन करके फाइनली ये हमारा फॉर्मूला निकलना चाहिए। जहाँ पर आप देख रहे हो कि सी ओ क्या है मेरा, what is C O, C O is the distance of object from the position center of the lens, okay, and what is C I? C I is my image distance. P1 और C इतना क्लोज होता है कि मैं P1 और C को एक दूसरे के साथ रिप्लेस कर सकता हूँ। वही देखना नेक्स्ट बार किया गया है, वही लिखा गया है, this is my image object distance, this is image distance. तो मैं सिंपली ओ सी के जगह मैं यू बिठा सकता हूँ और ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव आपको पहले ही पता है। ऑब्जेक्ट लेफ्ट हैंड साइड में हम ट्रेवल कर रहे हैं तो ये नेगेटिव साइन के साथ बैठेगा और ये पॉजिटिव साइन के साथ बैठेगा। तो if you substitute this sign convention, finally you get this particular formula which is called lens maker formula. Lens इसी फॉर्मूला के बेसिस पे बनाया जाता है। आपका कितना पावर का लेंस है इसी फॉर्मूला के बेसिस पे बनाया जाएगा। ओके, सो यहाँ पर अगर हम लोग ये कंसिडर कर ले that mu two by mu one को हम लोग शॉर्टली म्यू लिखें, ठीक है, तो ये फॉर्मूला और सिंप्लीफाई हो जाएगा। म्यू वन से डिवाइड कर दिया हमने और इस mu two by mu one की जगह सिर्फ म्यू से हम लोग रिप्लेस कर देंगे, ठीक है, तो ये फॉर्मूला हमारा और भी ईजी हो जाएगा। This is called lens maker formula. अगर हम लोग यहाँ पर एक एक केस बना देते हैं, चलो ये केस वन है, when object is kept at infinity. Object को कहाँ रखें हम लोग? इन्फिनिटी पे अगर रख दे, तो इन्फिनिटी पे रखने का मतलब क्या, यू हमारा नेगेटिव इन्फिनिटी हो जाएगा, ठीक है, इन्फिनिटी पे हमने रखा है, तो यहाँ पे यू की जगह आप इन्फिनिटी बिठा दो तो आपको ऑटोमेटिक दिखेगा हमारा v is equal to क्या मिलेगा, एफ के बराबर, पॉजिटिव एफ के बराबर। What is F? F is called the focal length. तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर सकते हो आप। जब हम लोग कोई भी चीज़ को, ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखते हैं तो इमेज मेरा फोकस पे बनता है, तो उसी बेसिस पे मेरा फोकस का फॉर्मूला यहाँ से चला आता है, ठीक है ना। So this what we get. इसी को सिंप्लीफाइड फॉर्मूला में हम लोग वन बाई एफ, इस पूरे चीज़ को वन बाई एफ से रिप्लेस कर देते हैं। तो इसको भी लेंस मेकर फॉर्मूला ही कहते हैं, वन बाई माइनस यू और minus one by U plus one by V. इसको बहुत सारे बुक में ऐसे लिखा जाता है, one by V minus one by U is equal to one by F. आपको जो ईजी लगे उस फॉर्म में। बस एक छोटे छोटे पॉइंट है, इसको पढ़ के हम लोग लेक्चर खत्म करते हैं। First principal focus is the point on the principal axis of the lens at which if an object is placed the image would form at infinity. पहला प्रिंसिपल फोकस कौन सा होता है, जहां पे मैं ऑब्जेक्ट को रखूं तो मेरा इमेज जो है वो इन्फिनिटी पर जाके फॉर्म हो। जैसे अगर मेरा यहाँ लेंस है और ये रहा उसका फोकस वन, तो मैं ऑब्जेक्ट को अगर यहाँ रखूँगा तो मेरा इमेज इन्फिनिटी पे जाके बनेगा। जो यहाँ पर आप देख रहे हैं आपको, ये रहा मेरा फर्स्ट फोकल लेंथ। सेम चीज होता है हमारा कॉन्केव मिरर, ठीक है। तो फर्स्ट फोकस दिख रहा है आपको, फर्स्ट फोकस इसका लेफ्ट हैंड साइड में होता है तो ये नेगेटिव होता है, इसका first focus positive side right hand side में होता है तो ये पॉजिटिव होता है, ये याद रखना। सेकेंड फोकस क्या होता है, second principal focus is the point, अगर हम इन्फिनिटी से आने वाला सारे रे को एक जगह कॉन्सेंट्रेट कर दें तो वो मेरा जो फोकस पॉइंट होगा that is called second principal focus, जो आपको इमेज में दिख रहा है। तो now this time it is positive and concave mirror, this will be taken as distance negative. So lens का एक स्पेशल कैटेगरी होता है, अगर थिन लेंस हम लोग पकड़ते हैं Thin lens formula और Gaussian formula of lens equation. अगर हम लोग कॉन्वेक्स मिरर के लिए मान लो ये रहा मेरा फर्स्ट फोकस, ये रहा सेकंड फोकस, और ऑब्जेक्ट को हमने इन दोनों के बीच में बिठाया है। हमेशा रे के लिए हम लोग तीन लाइन निकालते हैं, एक रे को ऐसे डायरेक्ट ले जाना तो ये अनडेविएटेड चला गया, एक को directly centre of focus, centre of lens से पास करना, ये भी अनडाइवेटेड चला जाएगा, और लास्ट वाले को यहाँ से ले जाके डाइवर्ट कर देना। ये तीनों पॉइंट, ये दोनों पॉइंट जहाँ मिलेगा और ये सेंटर वाला पॉइंट जहाँ मिलेगा, यहाँ पर इमेज बिठा देना। तो ये जो हाइट है मेरा, ये होगा ऑब्जेक्ट का हाइट, एच ओ लिखता हूँ मैं, और ये जो हाइट है ये इमेज का हाइट है। And obviously this will be taken as negative, downward है, and this will be taken as positive, ये upward. U is object distance, V is image distance, F is the focal length, R is the radius of curvature. ठीक है, so what you get here, so triangle ABC और A prime B prime C are similar triangles, isn't it? Similar type के triangles है ना, पढ़ चुके हो आप लोग नाइन टेन में। सो सिमिलर ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या हो सकता है, दोनों का जो परपेंडिकुलर है इसका रेशियो हम लोग ले सकते हैं, तो A B prime, A prime B prime divided by A B here, दोनों का परपेंडिकुलर, और दोनों का क्या ले सकते हैं, बेस ले सकते हैं, तो C B prime by C B. So ये फॉर्मूला से, और दूसरा एक ट्रायंगल भी यहाँ फॉर्म हो रहा है as you can see here, उसमें भी सेम फॉर्मूला हम लोग यूज़ करें तो यहाँ पर एक थर्ड चीज़ जो हमें मिल के बाहर आती है इन दोनों को कंपेयर करने से, विच इज़ here. ठीक है, so it is just purely mathematics. Sign convention को अगर यहाँ पुट करोगे तो हमारा ये सिंप्लीफाइड फॉर्मूला जो होता है, जो अभी अभी हमने डिराइव किया था, वो इसी फॉर्म में लिखते हैं। अगर कोई लेंस बहुत थिन हो तो उसके लिए वो ये बड़ा वाला इक्वेशन हम ना यूज़ करके, let me show you, yes, ये बड़ा वाला इक्वेशन ना यूज़ करके हम simply R one R two के जगह सिर्फ ये इक्वेशन यूज़ करेंगे। इसे थिन लेंस फॉर्मूला भी कहा जाता है। Okay, so this is called thin lens formula, और ये हमने यहाँ से डिराइव किया। ठीक है, लीनियर मैग्निफिकेशन मैं आपके लिए होमवर्क छोड़ दे रहा हूँ। ठीक है, मैग्निफिकेशन का मतलब बस जान के जाओ, ये करना आप खुद से। मैग्निफिकेशन मतलब इमेज हाइट और image length divided by object length और ऑब्जेक्ट साइज। तो इमेज का साइज ऊपर रखते हैं हम लोग बाई ऑब्जेक्ट साइज। तो ऑब्वियसली अगर इमेज मेरा बड़ा हुआ और ऑब्जेक्ट छोटा हुआ तो हम लोग कहेंगे मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है, मैग्निफिकेशन हुआ है। और अगर इसका उल्टा हो जाए, इमेज छोटा हो जाए ऑब्जेक्ट बड़ा हो जाए, तो हम लोग का मैग्निफिकेशन नेगेटिव में हुआ और हम लोग कहेंगे साइज रिड्यूस हो जाएगा। फॉर बाई फॉर्मूला ये प्रूफ होता है that magnification is nothing but image distance by object distance. ये फॉर्मूला आता है हमारा। इसका एक और फॉर्मूला जो होगा हमारा in terms of your Image distance and focal length वो होता है F minus V by F, ये सारे फॉर्मूलाज इंपॉर्टेंट है, और यू और एफ के फॉर्म में ये फॉर्मूला होता है, प्लीज कीप इन माइंड, ठीक है। और lens of the power is very very important. Power, lens का पावर जो होता है उसको डी में, डायोप्टर में मापते हैं, ये बहुत बार पूछा जाता है। और ये कुछ भी नहीं होता है, power is nothing but reciprocal of the focal length. Focal length जो है उसका रेसिप्रोकल को ही हम पावर कहते हैं किसी पर्टिकुलर लेंस का। So P is nothing but equal to one by F. This is the end of ray optics 1। इसके बाद हम लोग रे ऑप्टिक्स 2 देखेंगे, वेव ऑप्टिक्स है and so many thing. If you have any doubt मुझे कमेंट्स करना, and most important solve problem, ठीक है। You have reference book, NCERT, solve करो, जो डाउट्स होगा वो पूछना। Okay, thank you then.